आज एक अत्यंत ही सुंदर पहल डॉक्टर सोमू सिंह, जो मेरे प्रिय अनुज हैं, उन्होंने प्रारंभ की है। कुछ दिनों से लगातार यह चल रहा है और इस कोरोना के संकट काल में यह विद्यार्थियों को और शिक्षकों को भी घर पे बैठे, क्योंकि एक शिक्षक विद्यार्थियों के बिना अधूरा है और एक शिक्षक अपने शिक्षक मित्रों के बिना भी अधूरा है, तो घर पे बैठ के वो अकादमिक संवाद जारी रख सकता है। इसकी एक सुंदर पहल डॉक्टर सोमू ने प्रारंभ की है। मैं बहुत बहुत साधुवाद देता हूँ और मुझे मंच देने के लिए धन्यवाद। जिस विषय पे आज परिचर्चा करनी है वह है भारतीय ज्ञान परंपरा। अपने आप में भारतीय ज्ञान परंपरा इतना विशद विषय है जिसके ऊपर अति संक्षेप में बात करना कठिन है। और दूसरी बड़ी बात है कि मैं भारतीय ज्ञान परंपरा का आचार्य नहीं हूँ, मैं एक अध्येता हूँ, मैं एक विद्यार्थी हूँ, मैं सीख रहा हूँ और एक शिक्षा के विद्यार्थी होने के नाते एक शिक्षा का विद्यार्थी किस प्रकार से भारतीय ज्ञान परंपरा को देखता है, इस विषय में जो भी मेरे अनुभव हैं वो अनुभव आपके बीच साझा करने के लिए। जी संभवतः कोई परेशानी हो रही है। हेलो हेलो हेलो, आपके बीच साझा करने के लिए मैं आज आया हूं। भारत की जो ज्ञान परंपरा है उसका मूल धर्म है। जब मैं धर्म कहता हूं तो इसका आशय आप संप्रदाय से मत लगाइएगा, पंथ से मत लगाइएगा, क्योंकि धर्म पंथ नहीं है। पंथ साधन है, धर्म साध्य है। जैसे हमें कहीं पहुंचना हो, हमने किसी साधन का उपयोग किया, हमने गाड़ी का उपयोग किया, लेकिन उस स्थान पे हम पहुंचेंगे तब जब गाड़ी से उतरकर नीचे पैर रखेंगे। पंथ, संप्रदाय वो वही साधन है जो हमारी यात्रा धर्म तक कराते हैं। वह मूल धर्म जो सभी पंथों संप्रदायों का लक्ष्य है, किसी को पीड़ा ना पहुंचाना, सत्य बोलना, दूसरे की रक्षा करना, दूसरे का भरण पोषण करना। भारतीय परंपरा में तो कहा गया है कि अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य वचनम द्वयम परोपकारः पुण्याय पापाय परपीड़नम। यदि सारे 18 पुराण को यदि दो वाक्यों में कहना हो तो पुण्य क्या है? दूसरे का भला करना, परोपकार करना ही पुण्य है। और पाप क्या है? दूसरे को पीड़ित करना, पीड़ा पहुंचाना पाप है। यह मूल जो धर्म का है, यही मूल भारत की ज्ञान परंपरा का है। भारत की ज्ञान परंपरा धर्म विहीन हो ही नहीं सकती और कोई भी समाज, कोई भी सभ्य समाज धर्म विहीन हो ही नहीं सकता। एक शब्द जो गढ़ा गया है धर्म निरपेक्षता, ये वस्तुतः धर्म निरपेक्षता नहीं है, ये पंथ निरपेक्षता है। धर्म निरपेक्ष तो कोई समाज हो ही नहीं सकता है। धर्म निरपेक्ष का आशय मानवीय गुणों से विहीन होना। क्या मानवीय गुणों से विहीन होकर किसी समाज की हम कल्पना कर सकते हैं? भारत की ज्ञान परंपरा का आधार यही धर्म है, अधिष्ठान यही धर्म है। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ये जो लौंगाक्ष स्मृति हमारे यहाँ एक ग्रंथ है जो आज विलुप्त है, लेकिन कहीं अन्य आचार्य ने इसका संदर्भ दिया है जहां से पता चलता है कि सर्वे भवन्तु सुखिनः लौंगाक्ष स्मृति का है। इतना महान वाक्य पूरे विश्व की परंपरा में आप कहीं देखें, किसी भी पंथ संप्रदाय में आप देखें, इतना महान वाक्य जो सभी के भले की कामना कर रहा हो आपको प्राप्त नहीं होगा। भारत की ज्ञान परंपरा का मूल सर्वभूत हिते रता है। हमारा चिंतन, हमारा कर्म सभी प्राणियों की रक्षा, सभी प्राणियों का हित इसमें है। यदि हमारे किसी कर्म से अहित हो रहा है, मनुष्यों का हित हो रहा है, प्राणी जगत का हित हो रहा है, प्रकृति का हित हो रहा है, ब्रह्मांडीय व्यवस्था का हित हो रहा है, तो हम धर्म के मार्ग पे नहीं हैं। और उस पूरी व्यवस्था को भारतीय ज्ञान परंपरा नकारती है। भारत की ज्ञान परंपरा ब्रह्मबिंदु उपनिषद में कह रही है, वसुधैव कुटुंबकम अयम निजः परो वेति गणना लघुचेतसाम उदार चरिता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम। यह वसुधैव कुटुंबकम में वसुधा में स्थित सभी हैं, यह सिर्फ मनुष्यों तक सीमित नहीं है। वसुधा पे जीवन जीने वाले सभी प्राणी, पेड़ पौधे, पशु पक्षियां, नदी नाले, पर्वत, सब आते हैं इसमें। हमारे चिंता का विषय सिर्फ हम स्वयं नहीं है।
एक अत्यंत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ विश्व की पंथ परंपरा में आती है तौरात। हजरत मूसा साहब पे वो नाजिल हुई। आगे ज़बूरे एक नाजिल हुई, फिर इंजिल नाजिल हुई हज़रत ईसा साहब पे, और कुरान शरीफ हज़रत मोहम्मद साहब पे नाजिल हुई। तौरात और इंजिल यानी हज़रत मूसा साहब पे जो नाजिल हुई और इंजिल यानी हज़रत ईसा पे जो नाजिल हुई, इन दोनों का जो कंबाइंड फॉर्म है वो बाइबल है। बाइबल में जो पहला शुरुआत हो रही है यानी ओल्ड टेस्टामेंट तौरात की जो शुरुआत हो रही है वो पहला चैप्टर है जेनेसिस, उत्पत्ति। जेनेसिस के पहले ही भाग में 26वें पद से लेकर 31वें पद तक, उसमें कई लाइनें हैं, तो 26वीं लाइन से लेकर और 31वीं लाइन तक जो बातें कही गई हैं, मैं यह बात ऐसे नहीं कह रहा हूं कि मैं आलोचना के हिसाब से नहीं कह रहा हूं, यह संदर्भ मैं सिर्फ रख रहा हूं कि भारत की ज्ञान परंपरा का चिंतन क्या है। वो उसमें कहा गया है कि ये पूरी कायनात तुम्हारे लिए बनाई गई है, ये पशु पक्षी, पेड़ पौधे, जानवर सब तुम्हारे लिए हैं, तुम इस पे अपना अधिकार करो, ये कहा गया है। उसी में अगली लाइन है कि पेड़ पौधे और पशु पक्षी, जमीन पर रेंगने वाले सारे प्राणी, ये तुम्हारे आहार के लिए बनाए गए हैं, तुम इनका आहार करो। ये जो विषय है जिसको जेनेसिस जिस बात को उभार रहा है, ये विषय और सर्वभूत हिते रता, इन दोनों विषयों में फर्क है। एक पक्ष सिर्फ मनुष्य को केंद्र में रखकर सोच रहा है, इस जगत का केंद्र मनुष्य है और मनुष्य का आधिपत्य स्वाभाविक स्थापित होता है जन्म के साथ ही सारे प्राणी मात्र पे। और दूसरा पक्ष क्या कह रहा है? नहीं, ऐसा नहीं है, यह पूरा जगत स्वतंत्र है, तुम उसके अधिपति नहीं हो, तुम्हें सबके हित की कामना करनी है, इसीलिए सर्वभूत हिते रता। जो हमारा एक प्रधान उपनिषद है ईशावास्योपनिषद, ईशावास्योपनिषद कह रहा है ईशावास्यमिदं सर्वं यत किंच जगत्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजीथा मा गृथः कस्य स्विद्धनम। यह पूरा जगत वह ईश, उसी ईश का है, इस जगत में जो आवश्यक चीज है उनका उपभोग करो, लेकिन उपभोग किस रूप में? त्याग की भावना से। ये तुम्हारा नहीं है। मां ग्रथा कस्य धनम, यह किसका होता है? ये सिर्फ उस ईश का है। तुम्हें जितनी जरूरत हो, जितने में तुम्हारा काम चल जाए, सिर्फ उतना ही लो। एक अर्थशास्त्र में दो विचार चलते हैं, एक है थियरी ऑफ मैक्सिमाइजेशन और एक थियरी ऑफ ऑप्टिमाइजेशन। एक विचार यह कह रहा है कि अधिक से अधिक अर्जित करना है, जितना हो सके, तब तक जब तक कि अर्जित किया जा सकता है, चाहे वो समाप्त ही क्यों ना हो जाए जिससे हम अर्जन कर रहे हैं। दूसरी व्यवस्था कहती है कि नहीं, हमें उतना ही लेना है जितने में वो भी बना रहे और हमारा कार्य भी चलता रहे। हमें दूसरे को मिटा के अपना हित नहीं करना है। यदि हम ऐसा कर रहे हैं तो हम धर्म के पथ पे नहीं हैं। और भारतीय ज्ञान परंपरा का मूल लक्ष्य सभी जनों को इसी धर्म की चेतना सबके हृदय में जगे, यह इसका प्रधान लक्ष्य है। यह पूरा संसार हमारी दास नहीं है। आज एक छोटी सी समस्या आई है हमारे सामने, न दिखने वाला एक विषाणु हम सभी को घरों में कैद कर दिया है। यह प्रकृति का चैलेंज है। हे मनुष्यों, तुम यह समझते हो कि सारी दुनिया तुम्हारी पैरों के नीचे है, ये सारे जीव, सारे पेड़ पौधे, सारे नदी नाले तुम्हारे लिए हैं, तो ये भ्रम में हो। इस पृथ्वी पे सभी को अपने ढंग से जीने का अधिकार है। यह जो विशेष फर्क भारत की चिंतन धारा की है, भारत की ज्ञान परंपरा की है, यह विशेष फर्क आपको स्पष्ट रूप से एक परम मानवोचित संस्कृति की ओर इशारा करती है, जिसको the wonder that was India एक पुस्तक लिखी एल बासम ने। एल बासम कह रहे हैं कि मैंने दुनिया की सारी संस्कृतियों को का अध्ययन किया, लेकिन भारत की संस्कृति सर्वाधिक मानवोचित है। यद्यपि कुछ आक्षेप हैं, लेकिन उन आक्षेपों के बावजूद भी भारत की यह संस्कृति दुनिया की सारी संस्कृति सभ्यताओं में सबसे ज्यादा मानवीय है।
जहां सबके हित की रक्षा की बात की गई है। यहां सिर्फ मानव मात्र के हित की रक्षा नहीं है, यहां प्रकृति के हर एक प्राणी के हित की रक्षा है, यहां संपूर्ण प्रकृति के हित की रक्षा है। और ऐसा नहीं होता तो हम शांति मंत्र नहीं गाते। यम द्यौ शांतिरंतरिक्षगुं शांति पृथ्वी शांतिरापः शांति रोषधयः शांति वनस्पतयः शांति विश्व देवा शांति। हम सबके शांति की कामना कर रहे हैं, हम सबके कल्याण की कामना कर रहे हैं। हम यह कामना कर रहे हैं भद्रम शृणुयाम भद्रम करने भी शृणुयाम देवा, हम अच्छे सुने, भद्रम पसेमाक्ष विजीर्य जत्रा, हम अच्छा देखें, हम अच्छा देखें और सुनेंगे कब? हम अच्छा देखेंगे सुनेंगे तब जब हमारे चारों ओर की समस्त प्रकृति के समस्त जीव प्रसन्न रहेंगे। और इसीलिए हमारी परंपरा में सबको खिलाने की बात है। जब हम भोजन करते हैं, भोजन मंत्र कहते हैं, ओम भूपतये नमः, ओम भुवनपतये नमः, ओम भूतानां पतये नमः, और उनका ग्रास निकालते हैं। हम गो ग्रास निकालते हैं, हम कुत्ते के लिए ग्रास निकालते हैं, हम चिड़ियों के लिए ग्रास निकालते हैं, हम चींटियों के लिए ग्रास निकालते हैं। और उसके बाद आवाज देते हैं कि हमारे अगल बगल यदि कोई भूखा हो, यदि हमारी परंपरा की बात कर रहे हैं, हम आज की बात नहीं कर रहे हैं, हमारी जो सांस्कृतिक विरासत है वह यह कहती है कि भोजन के पहले आवाज दो कि तुम्हारे आसपास कोई भूखा तो नहीं है। यदि कोई भूखा है तो भोजन बांटो, उस भोजन पे सिर्फ तुम्हारा अधिकार नहीं है। और यदि कोई बहुत ही ज्यादा भूखा हो और तुम एक दिन भूख को बर्दाश्त कर सकते हो तो भोजन पे अधिकार उस भूखे व्यक्ति का है। समाज के अंतिम जन की चिंता जिस प्रकार से भारत की सांस्कृतिक परंपरा में की गई है, विश्व के किसी भी दर्शन की परंपरा में इस प्रकार आपको उदाहरण नहीं मिलेंगे। लेकिन इस सांस्कृतिक परंपरा के साथ हुआ क्या, इसकी व्याख्या कैसे की गई? यद्यपि यह विषय मैं अलग से लेना चाहता था और लेना लूंगा बाद में, यदि डॉक्टर सोमू चाहेंगे तो। आज मैं अति संक्षेप में सिर्फ इशारा कर रहा हूं।
हमारी परंपरा को लगातार सैकड़ों वर्षों से, सैकड़ों क्या, अब ये हजारों वर्षों से इतने संघर्ष झेलने पड़े जितने संघर्ष झेल के कोई देश मौजूद नहीं रह सकता। विश्व का कोई भी ऐसा देश आप उदाहरण बताइए जितने युद्ध भारत ने झेले हैं उतने युद्ध को झेल के अपनी सांस्कृतिक विरासत को बचा के रखा हो, आपको एक भी उदाहरण नहीं मिलेगा। पूरा का पूरा दक्षिण अमेरिका बदल गया, उत्तरी अमेरिकी देश बदल गए, मूल वहां के जो रहने वाले थे वो हाशिए पे चले गए। ऑस्ट्रेलिया में वहां के जो मूल रहने वाले थे वो तस्वीरें आज भी विद्यमान हैं, उनको पशुओं की तरह केज में बंद करके, पिंजरे में बंद करके रखा जाता था। और अफ्रीका के लोगों का दासों के रूप में पूरे यूरोप में लगातार व्यापार किया गया और ये हजारों वर्षों से किया गया। वो सारे देश जिसको तलवारों के बल पे विजित करने निकले हुए लोगों ने कुचल दिया, रौंद दिया, उन सारे लोगों ने भारतवर्ष पे भी आक्रमण किया। यहां यवनों ने आक्रमण किया, सीथियन, हूण, कुषाण सबने आक्रमण किया, अरब के आक्रमण हुए, बदलाव हुआ। हमारे घर पे एक बार कोई पत्थरबाजी करना शुरू कर दे तो हमारी हालत क्या होगी सोचिए। जिस देश पे हजारों हजार वर्ष से लगातार हमले हो रहे हों, उस देश का मानस कैसा होगा, इसका चिंतन अलग से करना पड़ेगा। और उस लगातार आक्रमणों को झेलने के कारण जो हमारी मनोदशा हुई, और सिर्फ हमने आक्रमण ही नहीं झेले, हमने षड्यंत्रों को झेला, हमने अपने घर के भीतर बैठे हुए षड्यंत्रकारियों के षड्यंत्रों को झेला। हमारे ग्रंथों को, जो भारत के परंपरागत ग्रंथ थे, उनमें परिवर्तन किए गए। बौद्ध परंपरा ने बहुत सारे ग्रंथों में फेरबदल किए। रामायण उसमें से एक प्रमुख ग्रंथ है जिसमें शंबूक वध एक क्षेपक है, अतिरिक्त पार्ट जोड़ा गया है। बहुत सारे धर्म ग्रंथों को कलंकित करने के लिए बहुत सारे क्षेपकों को जोड़ा गया। वह इसलिए किया गया कि उसको यह कहा जा सके कि देखो तुम्हारी ये सब जो संस्कृति है ये ठीक नहीं है, यह मानव मानव में भेद कर रही है, इसलिए इस संस्कृति को छोड़ो, हमारी संस्कृति को अपनाओ। ये तो प्रारंभ के दिनों की बात मैं बता रहा हूं। बाद में हमारे शिक्षण संस्थाओं को जलाया गया, कई विश्वविद्यालय धो धो कर जले, महीनों तक जले, ग्रंथालय सारे जल गए, पढ़ाने वाले लोगों को पकड़ पकड़ मारा गया, काट दिया गया। इतने सारे अत्याचारों को झेलने के बाद भी हम जिंदा रहे, हम बचे रहे और आज हम भारतीय ज्ञान परंपरा के विषय में बात कर रहे हैं। ये इसका प्रमाण है कि इतने सारे आतंकों को झेलने के बाद भी हम जीवित जीवित हैं। उसके बाद जो सबसे बड़ा प्रहार हुआ, बाकी प्रहारों ने तो हमारे भौतिक व्यवस्थाओं को बदला, लेकिन एक प्रहार ऐसा जिसने हमारे मनों को बदल दिया। और मन को बदलने का हेतु क्या था? एक धर्म का प्रचार। जब प्रारंभ के दिनों में यूरोप के लोग भारत आए, उनका विचार था कि अभी तक जो जिस संस्कृति को हम लोग जानते थे उससे श्रेष्ठतम संस्कृति यहाँ की है। और अभी तक जो हम मानते थे, ओल्ड टेस्टामेंट में जेनेसिस में ये कहा गया कि 4004 ईसा पूर्व इस पूरे सृष्टि की रचना हुई। उसके पहले सृष्टि थी ही नहीं, विद्यमान नहीं थी। और कुछ लोगों ने तो इसका डेट तक निकाल दिया। थॉमस आर्थर ने इसकी तारीख निकाल दी कि कितने मार्च को कितने 9 बज के इतने मिनट पे इस सृष्टि का निर्माण हुआ। और एक महान बाढ़ की परिकल्पना आई कि 2349 ईसा पूर्व एक महान बाढ़ आई, जिसकी चर्चा भारत के ग्रंथों में भी आती है। हजरत मूसा साहब के समय जो कुछ रचा गया, लिखा गया, उसमें इन सारी बातों का जिक्र है। अब क्या हुआ कि एक तो आधार बिंदु बन गया कि 4004 ईसा पूर्व के पहले तो कोई संस्कृति विश्व में हो ही नहीं सकती है, क्योंकि ये सृष्टि ही नहीं थी तो संस्कृति कहां से आएगी। और 2349 ईसा पूर्व तो कोई स्थापित मानव सभ्यता नहीं हो सकती है जिसके चिन्ह आज तक विद्यमान रहे, क्योंकि सारी सभ्यताएं नष्ट हो गई थी। महान बाढ़ आई थी और लोग एक जहाज पे चढ़े और जहाज पे जो चढ़े हुए लोग थे वही बचे रह गए, बाकी सब नष्ट हो गए।
इसीलिए इतिहास कैसे लिखा जाए, तो जो पश्चिम के सारे इतिहासकार थे जिनके ऊपर यह दायित्व था कि एक जो चैलेंज खड़ा हुआ था, जिस चैलेंज के बारे में कई पश्चिम के विद्वान कहते हैं, विलियम जोन्स कहता है कि हमारे सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि यदि हम भारत के सारे धर्म ग्रंथों को माने तो सृष्टि निर्माण का काल बहुत पीछे चला जाता है, और ऐसे में जेनेसिस में जो विषय लिखा गया है, सृष्टि निर्माण का जो समय है वो उसके पहले चला जाएगा। तो हमारे पास अब दो ही तरीके हैं, या तो जेनेसिस में लिखी हुई बातों की रक्षा करें और या तो इस पूरी ईसाई परंपरा नष्ट हो जाए। और इन दोनों निर्णयों में से हम में से कोई भी निर्णय लेना नहीं चाहेगा। ये जो समस्या एक उभर के आई, बहुत सारे पश्चिम के विचारकों ने इसे एक चैलेंज के रूप में लेके कि कैसे भारत की यह जो ज्ञान परंपरा है इसको कलंकित कर, इसको नीचे दिखाकर हम अपनी परंपरा को श्रेष्ठतम रूप में स्थापित करें। एक मिनट, हम अपनी परंपरा को की स्थापना करें, इसके लिए करें क्या हम? चिंतन हुआ। बोडन थे वहां ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में, उन्होंने एक चेयर एस्टेब्लिश किया, बोडन चेयर, और विलियम उसमें पहला बोडन चेयर बना। उस चेयर ने क्या किया, पुरस्कारों की घोषणा की कि भारत की परंपरा को जो भी कलंकित करने का प्रयास करेगा हम उसे पुरस्कार देंगे। 200 पाउंड के पुरस्कार, 200 पाउंड तक के पुरस्कार वहां दिए गए। वहां जो अध्येता थे उन्हें साबित करना था कि जो भारत के सारे ग्रंथ हैं वो झूठे हैं, भारत की परंपरा जो कुछ बात कह रही है वो कपोल कल्पना है, भारत के जो वेद हैं उनकी जो समयावधि है वो महान बाढ़ के आने के बाद की है, और इसके लिए उन्होंने स्कॉलरशिप, पुरस्कार, इन सारी चीज़ों की घोषणाएं शुरू कर दी। इसके बाद अन्य कई पश्चिम के, मैं विषयांतर हो रहा हूं, मैं समझ रहा हूं, अन्य कई पश्चिम के जो विचारक थे, इतिहासकार थे, विंसेंट आर्थर स्मिथ इतिहास लिखता है, the early history of India, और उस अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया का 2/3 हिस्सा, आप आश्चर्य होगा आपको, 2/3 हिस्सा सिर्फ सिकंदर विजय।
और उस सिकंदर विजय में क्या लिख रहा है वो कि जब सिकंदर के सैनिकों के पैरों तले पूरा भारत रौदा गया, हिमालय से लेके समुद्र तक, ध्यान दीजिएगा इस विषय पे, विंसेंट आर्थर स्मिथ कह रहा है कि हिमालय से लेके समुद्र तक जब वहां के यूनानी सैनिकों के पैरों तले भारत रौदा गया तो यहाँ की जो सैन्य व्यवस्था थी उसका खोखलापन सामने नजर आया। क्या ये इतिहास है? इतिहास साक्षी है कि सिकंदर सिर्फ सीमावर्ती पश्चिमोत्तर क्षेत्र के सीमावर्ती राज्यों तक उसका अभियान रहा, उसके बाद उसे वापस जाना पड़ा यहाँ से, और बाद में उसका जो सेनापति सेल्यूकस था उसे पराजित होना पड़ा, अपनी बेटी का ब्याह करना पड़ा चंद्रगुप्त से। लेकिन स्मिथ क्या लिख रहा है? इतिहासकार है भाई, बहुत चर्चित नामी इतिहासकार है, लिख रहा है कि बाहर यूनानी सैनिकों ने रौद दिया पूरे भारत को, हिमालय से लेकर समुद्र तक रौद दिया। ऐसा क्यों किया गया? ताकि हमारे जेहन में बैठ जाए कि हम पराजित हैं, हमारा इतिहास पराजितों का इतिहास है, कोई भी श्रेष्ठ, कोई भी वीर पुरुष यहां पैदा नहीं हुआ जो इन आक्रमणों को झेल सके। ये षड्यंत्र लंबे समय तक चला। जेम्स मिल एक इतिहासकार है, वो भारत का इतिहास लिख रहा है 6 खंडों में। 6 खंडों में इतिहास लिखा और उसका 3 हिस्सा कर दिया। एक हिस्सा हो गया प्राचीन भारत, दूसरा इस्लाम का, मतलब उसने कहा कि ब्राह्मणकालीन भारत, इस्लामकालीन भारत और आधुनिक भारत, ब्रिटिशकालीन भारत, ऐसे करके उन्होंने 3 विभाजन किया। जो प्राचीन भारत था उसकी जितनी निंदा वो कर सकता था उतनी निंदा उसने किया। आधा निंदा करने का कारण क्या था कि जो लोग ट्रेनिंग ले रहे थे, वैसे प्रशासनिक अधिकारी जो ब्रिटेन में थे और ट्रेनिंग पाकर भारत में शासन के लिए आ रहे थे, उनके जेहन में इतनी नफरत भारत के प्रति भर दी जाए कि भारत की ज्ञान परंपरा से वो प्रभावित ना हो सके। ऐसे ऐसे षड्यंत्र किए गए। एक बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक 50 खंडों में लिखी गई, मैक्स मूलर ने लिखी, जिसमें पूरी पौरात्य सभ्यता के विषय में एक विशद वर्णन था। मैक्स मूलर का जो लेखन है वो पश्चिम के सारे इतिहासकारों के लेखन का आधार होता है और भारत में भी एक खास प्रकार के प्रगतिशील इतिहासकारों के लेखन का आधार होता है।
मैक्स मूलर क्या लिखना चाहता था यह जानने के लिए उसने जो पत्र लिखे, अपनी पत्नी को लिखा और अपने मित्रों को जो पत्र लिखा, उन पत्रों को पढ़ने के बाद आपको लगेगा कि मैक्स मूलर क्या लिखना चाहता था। अपने लेखन के समाप्त होने के बाद मैक्स मूलर लिख रहा है अपनी पत्नी को पत्र कि मैंने जो कार्य किया है लेखन का, वो भारत की सभ्यता संस्कृति को विनष्ट करने के लिए पर्याप्त है, और इसके विनष्ट करने के बाद यह दुर्भाग्य ही होगा कि ईसाई परंपरा इसकी जगह नहीं लेती है। विलियम जोन्स कह रहा है कि एक दिन ये पूरी व्यवस्था नष्ट होगी और जो क्रॉस लिए हुए लोग हैं उनके ही जिम्मे पूरा क्षेत्र होगा। यद्यपि विलियम जोन्स ने बहुत अच्छी सारी बातें लिखी हैं परंपरा के विषय में, लेकिन मूल उद्देश्य वो भारत के कुछ प्रगतिशील लोगों जैसे दगाबाज नहीं थे। उन्हें अपनी धरती के प्रति प्रेम था। वो भारत की संस्कृति से प्रभावित होने के बावजूद भी भारत के पक्ष में नहीं लिख सकते थे, इसलिए चूंकि वो गद्दार नहीं थे। भारत के कुछ लोगों ने जिन्होंने योजनाबद्ध तरीके से भारत की सांस्कृतिक विरासत से भारत के बचपन को, भारत की आवाम को दूर रखा, उन जैसी गद्दारी मैक्स मूलर में, विलियम जोन्स में, विंसेंट आर्थर स्मिथ में नहीं थी। मुझे लगता है कि मैं बहक गया। मुझे भारतीय ज्ञान परंपरा विषय पे बातचीत करनी थी, लेकिन भावनाओं में बह के मैं दूसरी दिशा में चला गया। तो ये जो भारत की ज्ञान परंपरा जिसको हेय दिखाने के लिए सारे पश्चिम के विचारक लगे रहे, ये आखिर में भारत की ज्ञान परंपरा है क्या? यह ज्ञान परंपरा पश्चिम के ज्ञान परंपरा के सापेक्ष जब इसे आप खड़ा करेंगे, चाहे वो विषयों का प्रश्न हो, लोग कहते हैं कि प्राचीन काल में सिर्फ वेद पुराण यही सब पढ़ाए जाते थे। अरे भैया, पूरा जितना साहित्य हमें प्राप्त होता है, हजारों हजार प्राचीन साहित्य हमारे पास हैं, उन साहित्यों में मात्र 3 से 5% साहित्य ही उपासना परक हैं, बाकी सब अन्य विषयों से संबंधित हैं। प्राचीन गुरुकुलों में कई, आज जो जिसे हम फैकल्टी कहते हैं, कई फैकल्टी होते थे। जैसे एक फैकल्टी था अग्निस्थान। अग्निस्थान में उपासना के विषय को की चर्चा की जाती थी। फिर था ब्रह्मस्थान। ब्रह्मस्थान में वैदिक साहित्य का अध्ययन कराया जाता था। फिर विष्णु स्थान। विष्णु स्थान समाज के पालन से जुड़े हुए समस्त पक्ष, चाहे उसमें दंडनीति हो यानी राजनीति शास्त्र हो, अर्थनीति हो, वार्ता हो अर्थात जो लोक व्यवहार लोक व्यापार है, कृषि है, गोरक्ष गोपालन है, वाणिज्य है आदि आदि, ये सारा कुछ विष्णु स्थान की फैकल्टी में पढ़ाया जाता। फिर था महेंद्र स्थान। महेंद्र स्थान में सैन्य शिक्षा दी जाती थी। फिर था कार्तिकेय स्थान। कार्तिकेय स्थान में विशेषीकृत सैन्य शिक्षा जिसमें व्यूह रचना आदि था, वो शामिल था। फिर था विवस्वत स्थान जिसमें वैशज शास्त्रों के बारे में बताया जाता था, ज्योतिष के बारे में बताया जाता था। फिर सोम स्थान जिसमें सारे औषधियां हैं, चिकित्सा पद्धति है, इसके बारे में बताया जाता था। फिर गरुड़ स्थान जिसमें यातायात के सारे साधन, जिसमें आपको गौतम का वायुयान शास्त्र से लेके और नौका निर्माण से लेके और बहुत सारे शास्त्र थे। वास्को डिगामा कहा गया, वास्को डिगामा ने भारत की खोज की। वो अपना वर्णन लिखता है कि जब वो भारत के तट पे पहुंचा समुद्र से होते हुए, तो उसने अपने जीवन में उतने बड़े जहाज नहीं देखे थे पानी के जितने बड़े जहाज उसने देखे। ये उसका वर्णन है। यानी एक व्यवस्थित जलयान शास्त्र यहां विद्यमान था, समुद्री व्यापार हमारा होता था। तो इतने सारे फैकल्टीज थे, इतने सारे विषय थे, इतने सारे विषय थे, जिसमें सिर्फ मैं एक उदाहरण वेद की परंपरा के ग्रंथों का बता रहा हूं।
पतंजलि के महाभाष्य के परस्पर शान्निक में कहा गया है कि वेद की 1131 शाखाएं थी और वेद कोई एक ग्रंथ नहीं है। आपस्तंभ सूत्र कहता है कि मंत्र ब्राह्मण और वेद नाम ध्येयम, मंत्र और ब्राह्मण मिलके वेद की रचना करते हैं। मंत्र यानी संहिता और ब्राह्मण यानी ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद आदि ग्रंथ। तो अब सोचिए 1131 शाखाएं थीं, यानी इतनी संहिताएं, इतने ब्राह्मण, इतने आरण्यक और इतने उपनिषद। वास्तविक संख्या उपनिषदों की 1131 थी। आज सिमटते सिमटते 13 प्रामाणिक उपनिषद हमारे सामने हैं। हमारे पास आज सिमटते सिमटते 18 ब्राह्मण हैं, 8 आरण्यक हैं और कुल 8 पूर्ण संहिताएं और 4 आंशिक संहिताएं मिलकर 12 संहिताएं विद्यमान हैं। ये तो सिर्फ वेद की परंपरा का मूल। इसके बाद वेद को समझने के लिए बहुत सारे ग्रंथ थे। वेदांग, जिसमें 6 इसके पार्ट थे, शिक्षा, कल्प, निरुक्त, छंद, ज्योतिष, व्याकरण। और एक एक परंपरा के कितने ग्रंथ और कितने आचार्य हुए, ये परवर्ती आचार्यों ने पूर्ववर्ती आचार्यों का जिक्र किया है। 64 कलाओं का जिक्र आता है, जिसमें हर प्रकार की कला, फिर कई प्रकार के शिल्प की चर्चा है। वास्तुकला के अद्भुत नज़ारे आज भी आपको आप देखेंगे दक्षिण भारत में देखने को प्राप्त होगा। कोणार्क का सूर्य मंदिर आपको देखने को प्राप्त होगा। कंबोडिया में आपको आप जाएंगे तो आपको देखने का सुख प्राप्त होगा कि क्या स्थापत्य कला थी, वो जो भारत से सीख के लोग गए थे, भारत की संस्कृति को लेके गए थे। तो सिर्फ हम उपासना ग्रंथ नहीं पढ़ाते थे। यदि हम उपासना ग्रंथ पढ़ाते तो इतने समृद्ध नहीं होते, और हम समृद्ध नहीं होते तो हम कंगालों के पास पश्चिम के सारे लोग और अरब के लोग घोड़ों पे चढ़ के तलवार लेके नहीं आते लूटने। भिखारी को कौन लूटता है जी? हमारे पास कुछ रहा होगा लूटने लायक तभी तो आए। मुझे लग रहा है क्या समय की सीमा को मैं लाग तो नहीं रहा हूं? आप लोग बताते रहिएगा, बीच बीच में मैं कुछ प्रश्न ले लेता हूं। बहुत सारे प्रश्न आए हैं। पतंजलि मिश्रा, भारतीय संस्कृति श्रेष्ठ है, भारत विश्वगुरु है, यह कहने का।
हाँ, ये कह रहे हैं, ये कहने का सौभाग्य हम स्वयं क्यों ले रहे हैं? यह सौभाग्य विश्व के अन्य देशों को क्यों नहीं देते? आज जो हमारी दुर्दशा, उसके पीछे कौन है, प्रकाश डालें। पतंजलि मिश्रा जी का, हमारे अनुज हैं, प्रश्न है कि हम स्वयं क्यों कह रहे हैं? भाई, यदि हम नहीं कहेंगे तो कहने वाला कोई नहीं है, क्योंकि जो निरपेक्ष भाव से इतिहास की व्याख्या की जिम्मेदारी जिनके कंधों पे थी, उन्होंने एक एजेंडा के तहत इतिहास को लिखा और प्रचारित किया। पश्चिम के जो लोग, जिन लोगों ने, प्रशासनिक इतिहासकारों ने लिखा, उनका एजेंडा था कि भारत में पश्चिम का जो शासन है वो पुष्ट हो, भारत से जो ये लूट का तंत्र है वो बना रहे, कायम रहे। तो ये यदि शुभ लिख देते हमारे विषय में तो भारत की जनता कैसे स्वीकार करती लंबे समय तक? तो उन्होंने गढ़ा कि आर्य विदेशी थे, आर्य बाहर से आए। और मजेदार बात, एक जगह तो जिक्र ऐसा आता है कि एक इतिहासकार कह रहा है कि जो मिस्र लोग थे, पतंजलि मिश्र से ही मैं विषय उठा रहा हूं, मिस्र लोग थे वो बेसिकली भारत के नहीं है, वो हैं इजिप्ट के, वो इजिप्ट से आए इसलिए वो मिस्र लगाते हैं। और जब ये तर्क दिया तो इतनी जगहसाई हुई, इतनी जगहसाई हुई कि फिर उन्हें अपनी बात वापस लेनी पड़ी। वो ये साबित करने में लगे हुए थे कि जो कुछ भी यहाँ का है सब हेय है, आपकी शिक्षा प्रणाली दोषपूर्ण है, आपकी समाज प्रणाली दोषपूर्ण है, आपके पास कोई राजनीतिक प्रणाली नहीं है। अब सोचिए, राजनीतिक प्रणाली पे प्रश्न कर रहे हैं वहां के इतिहासकार कि भारत जो है एक अराजकता वाला देश रहा परंपरा में, और उन्हें यह संदर्भ दिख नहीं रहा है जिसको कौटिल्य कह रहा है, प्रजा सुखे सुखम राज्यम, प्रजा हिते प्रजा नाम तो हिते हितम, प्रजा के सुख में राजा का सुख है, प्रजा के हित में ही राजा का हित है, राजा का कोई निजी हित नहीं है। राजा को वही कार्य करना चाहिए जिससे प्रजा सुखारी हो। जिस परंपरा में द्वै राज्य, वै राज्य, संघ राज्य, एक राट, इतनी सारी कल्पनाएं हैं। द्वै राज्य जिसे गणराज्य के रूप में आप जानते हैं, जिसमें एक राजा नहीं है, जिसमें एक परिषद है, एक मंडली है चयनित लोगों की, जो पूरी राज की व्यवस्था देखती है।
मालव क्षुद्रक जो सारे राज्य थे, जिस समय सिकंदर ने आक्रमण किया, कठ, ये सारे राज्य वही राज्य थे। ये राजा यहां नहीं होता था, परिषद राजा का कार्य करती थी, सारी व्यवस्थाओं को करती थी। तो जहां राज्य की इतनी व्यवस्थाएं आ रही हैं, जहां विश्व का सबसे प्राचीन गणराज्य दिखता है लिच्छवी के रूप में, और पूरा पश्चिम उत्तर जो हमारा क्षेत्र है वहां कई राज्य दिखते हैं, जहां का राजा को जब सिंहासन पे बैठाया जाता था तो सारा उसको दंड दिया जाता था। कहा जाता था कि तुम सर्वशक्तिमान हो और ये पूरी प्रजा के पालन का कार्य अब तुम्हारा है। और उसके सर्वशक्तिमान होने का ये भ्रम नहीं था कि मैं जिसको चाहूं कटवा दूं और मरवा दूं, जी नहीं। वो एक जैसे वेतन लेके कोई कर्मचारी काम करता है, वैसे ही वेतन भोगी कर्मचारी की तरह राजा है। ये स्थिति राजा की बताई गई। यद्यपि वो सम्मान का पोजीशन है, यद्यपि उसमें देवत्व देखा जा रहा है, तथापि वो उसकी जो स्थिति है वेतन भोगी कर्मचारी की, वो स्व के लिए पर का नाश नहीं कर सकता है। तो जब उसका राज्याभिषेक होता था तो वो कहता था सारी बातों के बाद कि अदंडोस्मि, तीन बार कहता था, अदंडोस्मि, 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 मतलब मेरे लिए कोई दंड नहीं है, मैं दंड से परे हूं। और बगल में एक सन्यासी पलास का एक डंडा लेके उसकी पीठ पे तीन बार मारता था, कहता था धर्म दंडोसी, धर्म दंडोसी, धर्म दंडोसी। राजा, तेरे ऊपर समाज का, तेरे ऊपर कोई और दंड हो या ना हो, धर्म का दंड है। और जब धर्म से च्युत तुम होगे तो तुम्हें हटा दिया जाएगा। जैसे राजा वेन को हटाया गया, राजा वेन को ऋषियों ने हटाया, पदच्युत किया, मंथन किया और पृथु को राजा बनाया। भारत की परंपरा में बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं। धनानंद को हटाया गया, चंद्रगुप्त को राजा बनाया गया। ऐसे आपको सैकड़ों उदाहरण मिलेंगे कि राजा ने जब धर्म का रास्ता छोड़ा, धर्म का रास्ता यानी क्या? प्रजा हिते हितम राज्यम। धर्म का रास्ता क्या? सर्वभूत हिते रता। धर्म का रास्ता सबके कल्याण का मार्ग है, जिसमें सबका भला हो वही धर्म है।
तो इस प्रकार के राजतंत्रात्मक व्यवस्था को पश्चिम के विद्वान क्या कह रहे हैं कि नहीं, यहां तो कोई राज व्यवस्था ही नहीं थी, यहां राजनीतिक चेतना ही नहीं थी, अराजकता की स्थिति थी। मैं दूसरा प्रश्न लेता हूं, ये तो पतंजलि जी के प्रश्न पे था। मुझे थोड़ा संकेत करते रहिएगा कि कब खत्म करना है। भारतीय ज्ञान परंपरा और सांस्कृतिक विरासत में मानव सभ्यता एक गूढ़ तथ्यों से भरा हुआ प्रश्न। क्योंकि प्रश्न बहुत सारे ऊपर चले गए हैं, जिनको पूछना हो फिर से एक बार लिख के भेजें। पीयूष श्रीवास्तव, भारत ही एक ऐसा देश है जिसका इतिहास विदेशियों ने लिखा है और उनका समर्थन स्वतंत्रता पश्चात कम्युनिस्टों ने किया। जी बिल्कुल पीयूष जी, यही तो हमारे लिए ऐसा दुखद विषय है कि पहले तो प्रशासनिक इतिहासकारों ने भारत के इतिहास को कलुषित किया और बाद में भारत की माता के पुत्रों ने, यही रहने वाले, यहीं का अन्न जल खाने वाले लोगों ने कैसे यहाँ ऐसी स्थिति हो जाए कि समाज में भारी द्वंद्व की स्थिति हो जाए और उनकी एक सोच है, क्रमिक विकास वो मानते हैं, प्राक साम्यवाद से लेके और फिर सामंतवाद से होते हुए और साम्यवाद तक का जो मार्ग है, तो संघर्ष उसमें बहुत जरूरी पक्ष है। भारत का समाज लंबे समय तक आपसी बहुत ज्यादा संघर्षों में नहीं फंसा रहा। संघर्ष राजा का राजा के बीच हुआ, समाज का संघर्ष नहीं हुआ, एक समाज का दूसरे समाज के साथ संघर्ष नहीं हुआ। और पश्चिम के लोगों ने देखा कि भारत को तोड़ने का आधार क्या है। तोड़ने का आधार है कि यहीं के समाज के लोगों को आपस में लड़ाया जाए। लड़ाया कब जाएगा? जब द्वंद्व हम पैदा करेंगे, जब हम एक दूसरे का सहयोगी बने, ऐसा नहीं एक दूसरे के हित का बाधक है ये हम स्थापित कर देंगे। और लोगों ने किया, उन छिद्रों को बढ़ाते बढ़ाते बड़ी खाइयां बनाई, उन खाइयों को पाटने का काम नहीं किया गया। राष्ट्र खाइयों को बना के मजबूत नहीं होता है। आपके संघर्ष से साम्यवाद तक की यात्रा होगी या नहीं होगी, इस देश में, इस राष्ट्र में अराजकता जरूर हो जाएगी।
मिथ्या आधारों को लेकर रचे गए झूठे तथ्यों को लेकर, उसको तथ्य भी हम नहीं कहेंगे, और समाज में जो विद्वेष फैलाया गया, यह विद्वेष ही भारत की जो श्रेष्ठ ज्ञान परंपरा है उसको कलुषित करने का, उस पर कालिख पोतने का कार्य उसने किया। मैं प्रश्न अगला लेता हूं। वर्तमान ज्ञान सिंह का प्रश्न है, वर्तमान शिक्षा प्रणाली प्राचीन भारतीय ज्ञान परंपरा को किस प्रकार से सम्मिलित किया जाए शिक्षा प्रणाली में? अच्छा प्रश्न है ज्ञान जी। सत्य को सत्य और असत्य को असत्य ये बताने का साहस शिक्षकों को पैदा करना पड़ेगा। वह शिक्षक चाहे कक्षा में पढ़ा रहा हो, चाहे वह करिकुलम तैयार कर रहा हो, चाहे वह पुस्तक का लेखन कर रहा हो, उसके अंदर इतनी हिम्मत होगी कि जो षड्यंत्र इस देश के प्रति, यहाँ की ज्ञान परंपरा के प्रति किए गए, उनको उजागर कर सकें। इतनी हिम्मत यदि उस शिक्षक में है तभी हम शिक्षा की व्यवस्था में परिवर्तन लाएंगे। इसके बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। सबसे पहले तो पाठ्यचर्या में परिवर्तन। आप इतिहास की किताबों को टटोलिए जिसे बच्चे पढ़ते हैं, आपको उन किताबों में ललितादित्य का नाम शायद ही कहीं मिले, मिले भी तो बहुत ही संक्षेप में। आपको मालूम है ललितादित्य का शासन ईरान तक, ईरान के क्षेत्र तक ललितादित्य का शासन था। आप सब जानते हैं, आप सब विज्ञजन हैं। लेकिन आप उस कारण को पता लगाइए कि क्यों ललितादित्य इतिहास की किताबों से बाहर हैं। अहोम साम्राज्य, विशाल अहोम साम्राज्य, जिसने पूरे मध्यकाल में अरब के आक्रमणकारियों, तुर्क से आए आक्रमणकारियों को झेला और कोई आक्रमणकारी उन्हें पराजित नहीं कर पाया, उस अविजित अहोम साम्राज्य का इतिहास क्यों नहीं है? क्यों नहीं है इतिहास में चोल साम्राज्य का विशाल क्षेत्र जिसमें इंडोनेशिया, मलेशिया आदि सारे देश शामिल थे, जावा, सुमात्रा, बोर्नियो, इतिहास में क्यों नहीं बच्चों को पढ़ाया जाता है कि भारत का कुछ अच्छा भी पक्ष था? और उन देशों को हमने तलवारों के बल पे नहीं जीता था, हमारी संस्कृति को स्वेच्छा से वहां के जनों ने स्वीकार किया, हमारी संस्कृति की श्रेष्ठता को माना, इसलिए माना कि हमारी संस्कृति सर्वभूत हिते रताः की बात कर रही है।
तो क्यों नहीं इतिहास में है? इन प्रश्नों को टटोलना पड़ेगा। तो पहले तो हम करिकुलम में परिवर्तन लाएं। करिकुलम में परिवर्तन लाएंगे तो टेक्स्ट बुक लिखे जाएंगे, और टेक्स्ट बुक लिखे जाएंगे तो प्रामाणिक जितने सारे हमारे साक्ष्य हैं उन साक्ष्यों के आधार पर वास्तविक सत्य घटनाएं लिखी जाएं। असत्य लेखन का कोई मतलब ही नहीं है। असत्य लेखन तो एक खास प्रकार के विचार के लोगों ने किया, जिन्होंने 1500 ईस्वी तक वेद के काल को निर्धारित कर दिया। वो इसलिए कर दिया कि महान बाढ़ के बाद, महान बाढ़ के पहले न चला जाए वेद का काल। वो इसलिए किया कि 4004 ईसा पूर्व के पहले न चला जाए, पूरी व्यवस्था और ओल्ड टेस्टामेंट धराशायी हो जाएगा यदि ऐसा हो गया तो। तो इस प्रकार के जो षड्यंत्र हुए उनको उजागर करने का बीड़ा हम शिक्षकों को उठाना पड़ेगा। हम कक्षाओं में अपनी बातें कहें, हम पुस्तक लेखन में हम उन चीज़ों को दर्ज करें, हमें करिकुलम बनाने का मौका मिले तो हम करिकुलम में उसको, उस पक्ष को दें। हम आज जो इतना बढ़िया प्लेटफॉर्म हमारे पास सोशल मीडिया के रूप में है, फेसबुक है, ट्विटर है, यूट्यूब है, हम छोटे छोटे वीडियो बनाएं, तथ्य परक वीडियो बनाएं, प्रमाणों के साथ व्यवस्था को चीजों को रखें, तो जरूर परिवर्तन होगा निश्चित रूप से। मैं अगला प्रश्न लेता हूं। प्रभात, इस समय में भी हम केवल दूसरे देशों की ही नकल करने में लगे हुए हैं। हमने अपनी संदर्भों को देखते हुए, अपने कंटेक्स्ट को देखते हुए शिक्षा पद्धति विकसित करने का काम नहीं किया है। हमारी देश काल परिस्थिति, जनसंख्या जो विकसित है फिनलैंड, स्वीडन, जर्मनी, अमेरिका से पूर्णतः अलग है। ज़रूरत है कि अपनी परिस्थितियों के अनुरूप हमारे शिक्षा पद्धति को विकसित किया जाना चाहिए और इसके लिए हमें कार्य करने की ज़रूरत है। बिल्कुल प्रभात जी हमारे अनुज हैं, अच्छा आपका अच्छी टिप्पणी है। अरे भारत की शिक्षा ब्रिटेन के हिसाब से थोड़े चलेगी। यहाँ ब्रिटेन की जनता निवास कर रही है, यहाँ अमेरिका के लोग रह रहे हैं, यहाँ अरब के लोग रह रहे हैं। भारत के लोगों की आवश्यकताएं भिन्न हैं, भारत के समाज की रचना भिन्न है, भारत में लोक व्यवहार भिन्न है, भारत के लोगों के जीवन का लक्ष्य भिन्न है। जब सब कुछ भिन्न है तो नकल की हुई व्यवस्था हम यदि अपनाएंगे तो कितने दिन हम सही रूप में चल पाएंगे? समाज अराजक नहीं बनेगा? तो हमारी क्या जरूरतें हैं, जन जन की जरूरतों को देखना समझना यह भी शिक्षकों का ही कार्य है।
हम बखूबी यदि हम इस कार्य को करेंगे, निभाएंगे, तो शिक्षा की व्यवस्था में निश्चित रूप से परिवर्तन होगा। पतंजलि मिश्रा का फिर से प्रश्न है, भारत का बौद्धिक जगत किस प्रकार से भारत के सांस्कृतिक नाश का मुख्य जिम्मेदार है? बहुत अच्छा प्रश्न है पतंजलि। भारत का बौद्धिक जगत, बौद्धिक कहने में भी मुझे परेशानी आ रही है। जो जिस पेड़ पे बैठा हो उसी पेड़ को काट रहा हो, उसी पेड़ की डाली को काट रहा हो, उसे हम बौद्धिक कैसे कहेंगे? जो इस सभ्यता संस्कृति के विनाश का व्रत लेकर कार्य कर रहे हैं, उसकी लपटें उन तक ही भी पहुंचेंगी। यह देश उनका भी है। यदि समाज नष्ट होगा, समाज में अराजकता होगी, देश में गृह युद्ध की स्थिति आएगी, वो अछूते नहीं रहेंगे उससे। तो उन्हें बौद्धिक कहना बौद्धिकता का अपमान है। और जिस प्रकार से स्वजाति घृणा से वो भरे हुए हैं, अपने ही जन के प्रति घृणा, अपने संस्कृति के प्रति घृणा, भारत की सभ्यता के प्रति घृणा, भारत के प्रतीकों के प्रति घृणा, भारत के समाज व्यवस्था के प्रति घृणा, इतना अंदर तक बैठ गया है, या प्रशासनिक इतिहासकारों की जो चाल थी उसके माध्यम से बैठाया गया है कि वो अब निकलना बहुत आसान नहीं है। पीढ़ियां लग गई 17वीं सदी से लेके और आज की सदी तक ये प्रयास चले, और वो सारे प्रयासों ने जिस विषबेल को सींचा उसका विषफल आज के भारत के समाज के सामने है। और हम सबको बैठ के चिंतन करना पड़ेगा कि कैसे उस विषफल के प्रभाव से समाज की रक्षा की जाए। आगे प्रश्न लेता हूं मैं। भारतीय परंपरा, राजेश कुमार जी का प्रश्न है, भारतीय नहीं परंपरागत bharteeya gyan परंपरा को वर्तमान में कैसे स्थापित किया जाए? जी राजेश जी, इस पे अभी हमने चर्चा की कि पहले तो हमें अपनी संस्कृति का अध्ययन करना, संस्कृति से जुड़े हुए ग्रंथों का अध्ययन करना, हम क्या थे ये जाने, और हम ये भी जाने कि हमें क्या बताया गया, और जो बताने वाले लोग थे उनके वैसा बताए जाने के पीछे का एजेंडा क्या था। ये जब हम जानेंगे तो सत्य स्वतः प्रकट होगा, वो प्रदीप्त हो जाएगा। उसके बाद सारे, सुभाष मिश्रा जी का प्रश्न है, भारतीय इतिहास राजनीतिक षड्यंत्र का शिकार होता रहा। बिल्कुल सही सुभाष जी, उन्हीं षड्यंत्रों पे अभी बातचीत चल रही थी। मनोज कुमार जी का प्रश्न है, क्या उस समय में भारतीय इतिहासकार नहीं थे जो सही सही इतिहास लिख सकें? जी अच्छा प्रश्न है मनोज जी। भारतीय ही नहीं मनोज जी, भारत के बाहर के लोगों ने भी भारत के लिए अच्छा इतिहास लिखा। ऑक्सफोर्ड हिस्ट्री ऑफ इंडिया, जिसने भारत के बहुत सारे अच्छे पक्षों को लिखा, उसे गायब कर दिया गया, प्रचलन में ही नहीं। सॉरी, मैं अपनी बात में सुधार करता हूँ, Cambridge history, Oxford history of India ji, Oxford history of India. उस समय भी बहुत सारे इतिहासकार थे जिन्होंने भारत का पक्ष लिया, कुछ लोगों ने आंशिक रूप में लिया, लेकिन विदेश के जो लोग थे उनकी आस्था अपने देश के प्रति थी, वो अपने देश के गद्दार नहीं थे, इसीलिए भारत का पक्ष लेते हुए भी एक झुकाव उनका उनके साम्राज्यवादी नीतियों के प्रति था। बाद में जो पराधीनता का समय था, उस समय भी भारत के कई इतिहासकारों ने इतिहास लिखा, और भारत की आज़ादी के बाद भी कई इतिहासकारों ने लिखा। DR Bhandarkar जी का इतिहास है, AS Altekar जी का इतिहास है, RK Mukherjee जी ने लिखा, नीलकंठ शास्त्री जी ने लिखा, KP Jaiswal जी ने लिखा, बहुत सारे लोगों ने भारत के इस राजेंद्र लाल मित्र जी ने लिखा। ये इतिहास आवाम से दूर किए गए, ये लिखे तो गए, लेकिन इतिहास यदि लाइब्रेरी के सेल्फ में जाके सुरक्षित हो जाए तो उस इतिहास लेखन का क्या मतलब? इतिहास लाइब्रेरी के सेल्फ से निकल के जन जन के टेबल पे कैसे पहुंचेगी? तो तब पहुंचेगी जब उसका जिक्र पाठ्य पुस्तकों में होगा, जब उसका जिक्र जो छोटे बच्चे पढ़ रहे हैं वहां भी उनका जिक्र होगा, उनकी किताबों में भी जिक्र होगा। लेकिन आप सबको मालूम है कि ये जो विदेशी षड्यंत्र था, उस षड्यंत्र के सहायक भारत के भारत माता के पुत्रों ने भी उनकी सहायता की। और वो इतिहास जो एक स्वस्थ पक्ष रख रहे थे वो प्रचलन से दूर किए गए जानबूझकर। आप उन इतिहासों तक तभी पहुंच पाएंगे जब आप अलग से प्रयास करेंगे। पीयूष श्रीवास्तव जी का प्रश्न है, हमें अपनी संस्कृति पर गर्व करना चाहिए। हमारे ग्रंथों वैदिक और उत्तर वैदिक में सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक सभी पक्षों का विशद वर्णन है, जिसमें ग्राम अपने आप में परिपूर्ण था। बिल्कुल, ये बहुत अच्छा विषय उठाया आपने पीयूष श्रीवास्तव जी कि ग्राम अपने आप में परिपूर्ण था। तीन प्रकार की व्यवस्थाएं समाज व्यवस्था के अंतर्गत आती हैं। एक आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भर अब व्यक्ति के स्तर पर भी इसको समझिए। आत्मनिर्भर व्यक्ति यानी सब कुछ स्वयं से कर रहे हैं। दूसरा है परनिर्भर, सब चीज के लिए दूसरे पे हम निर्भर हैं। ये दोनों व्यवस्थाएं समाज के लिए उचित नहीं है। समाज की व्यवस्था का जो सिद्धांत है वो परस्पर निर्भरता का है। और भारत के ग्राम्य समाज ने, भारत के नगरीय समाज ने इस व्यवस्था को अपनाया। कुम्हार ने मिट्टी के बर्तन बनाए, खेती नहीं किया, और कृषक ने खेती किया, वो मिट्टी के बर्तन नहीं बनाया। ठठेरे ने बर्तन बनाया, धातुओं के बर्तन बनाया। लोहार ने लोहे के उपकरण बनाए, और सबने सबकी चिंता की। कृषक ने अपने अन्न का एक हिस्सा लोहार को पहुंचाया, बढ़ई को पहुंचाया, कुम्हार को पहुंचाया, सब तक अपना हिस्सा पहुंचाया, और कुम्हार ने भी अपने उत्पादन का हिस्सा सब तक पहुंचाया। ये परस्पर निर्भर व्यवस्था थी। और इस परस्पर निर्भर व्यवस्था से ज्यादातर चीजों के लिए हमें कहीं देखना ही नहीं पड़ता था। इसीलिए ग्राम अपने आप में सामान्य चीजों में परिपूर्ण थे, विशेष आवश्यकता की चीजों के लिए ही वो नगरों तक जाते थे। तो बिल्कुल सही विषय आपने उठाया। राजेश कुमार चतुर्वेदी जी हमारे मित्र हैं, पूछ रहे हैं, क्या इस झूठ को नकारने की आवश्यकता नहीं कि हमारी संस्कृति में शस्त्र का आश्रय कभी नहीं रहा? बिल्कुल सही राजेश जी, बिल्कुल मैं आपके मत से सहमत हूं। शस्त्र यदि नहीं होगा तो शास्त्र की रक्षा नहीं होगी। यदि हम आताताई के सामने मंत्र जाप करेंगे तो आताताई हमारा गर्दन काट देगा।
कहा गया ना, विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशान परपीड़नाय खलश्च साधो विपरीतमेतत् ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। शक्ति किसके लिए है? रक्षा करने के लिए है, हथियार डालने के लिए थोड़े है। यदि हमारे समाज के लोग काटे जाएंगे, मारे जाएंगे और हम देखते रहेंगे, मंत्र जाप करेंगे? जी नहीं। ऐसा होता तो कठ एक राज्य था, पश्चिम उत्तर क्षेत्र भारत का है, वहां का एक राज्य था। वहां ज्यादा ऋषि परंपरा के लोग थे, वो साधक वर्ग था और वो गणराज्य था। यानी मैंने अभी जो आपको राज्य बताया वही राज्य था, यानी गणतंत्र था वहां। आम्भी ने जब समझौता किया सिकंदर से, तो वो समझौता बहुत ही निराशाजनक समझौता था। उस क्षेत्र के लोगों ने मन से इसे स्वीकार नहीं किया और कुछ लोगों ने उसे प्रतिरोध करना प्रारंभ किया, लेकिन ज्यादातर लोग बैकफुट पे आ गए। लेकिन कठ राज्य, जहां सिर्फ मंत्र पाठी ब्राह्मण रहते थे, उन्होंने क्या किया? उन्होंने कहा हम मिट जाएंगे, जानते थे कि सिकंदर की सेना के सामने कहां टिकेंगे, लेकिन अपना प्रतिरोध दर्ज कराने के लिए सारे लोग युद्ध में उतरे, हथियार लेके उतरे, मंत्र का जाप नहीं किया सिकंदर के सामने, और सब मारे गए। पूरा कठ राज्य लाशों से पट गया, लेकिन शस्त्र उठाया। यदि हमने शस्त्र नहीं उठाया रहता तो आज हम भारतीय ज्ञान परंपरा पे बात नहीं कर रहे होते। हमने शस्त्र भी उठाया, लेकिन हमने कितना संघर्ष झेला है देखिए। इतने संघर्ष विश्व के इतिहास में किसी देश ने नहीं झेला है जितने हमने झेले, और झेल के भी खड़े हैं, आज मौजूद हैं, हमारी समाज की रचना बनी हुई है। तो बहुत अच्छा प्रश्न आपने उठाया। मैं आगे कुछ और प्रश्न लेता हूं। सिमरजीत जी का प्रश्न है, हम सबको एक होकर काम करना होगा, सिर्फ टीचर्स ही जो सही इंफॉर्मेशन डिलीवर कर सकते हैं। First we as teacher get proper knowledge, then try to deliver in the right manner. बिल्कुल सही सिमरजीत जी, पहले हमें जानना पड़ेगा, पहले हमें अपनी संस्कृति, अपने इतिहास, अपनी सभ्यता, अपने ग्रंथों को जानना पड़ेगा और सही अनुवाद पढ़ना पड़ेगा। शब्दों को तोड़ मरोड़ के कई लोगों ने प्रस्तुत किया। एक ग्रंथ में लोकायत पढ़ रहा था, देवीनाथ चट्टोपाध्याय जी का, इतनी उलूल जुलूल व्याख्या उन्होंने की वैदिक मंत्रों की, उन्हें न संस्कृत की जानकारी है और न ही वैदिक मंत्रों के अनुवाद की क्या परंपरा है वो जानकारी है, लेकिन उन्होंने इतनी उलूल जुलूल व्याख्या की कि आप पढ़ेंगे तो हतप्रभ रह जाएंगे। ऐसा ही हुआ भारत के विषय में उन इतिहासकारों के मतों को माना गया जो इतिहासकार भारत आए ही नहीं। बहुत सारे लोग नहीं आए भारत और भारत के बारे में लिख दिया। बहुत सारे लोगों को संस्कृत का ज्ञान नहीं था, भारत के बारे में लिख दिया। और मेगस्थनीज इंडिका में लिख रहा है, दो बातें लिख रहा है। देखिए कितने शातिर लोग हैं। मेगस्थनीज का मूल लेखन मिलता नहीं है, एरियन ने और सारे इतिहासकारों ने उसका जिक्र किया अपने ग्रंथों में। उसने एक बात तो लिखी कि भारत में 7 जातियां हैं, तो कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं नहीं मेगस्थनीज बिल्कुल सही, वो कह रहा है 7 जातियां थी यहाँ, जबकि मेगस्थनीज को भारत के समाज का अनुभव ही नहीं था, रहा बहुत लंबा समय यहाँ, लेकिन वो भाषाई भेद के कारण वो समाज को समझ नहीं सकता था। उसकी ये बात तो मान ली गई, लेकिन मेगस्थनीज लिख रहा है कि 300 ईसा पूर्व के लगभग 153 राजाओं की सूची है और सूची दे रहा है और बता रहा है लगभग 4000 वर्ष से ऊपर इन लोगों ने राज्य किया। इस बात को वहां के इतिहासकारों ने स्वीकार नहीं किया, क्योंकि जैसे ही ये स्वीकार करते ओल्ड टेस्टामेंट धराशायी हो जाता। ओल्ड टेस्टामेंट में सृष्टि की उत्पत्ति का जो समय है 4004 ईसा पूर्व, वो धराशायी हो जाता। तो कितने सेलेक्टिव हैं देखिए, उसके एक पक्ष को माना, दूसरे पक्ष को नहीं माना। तो एक तो विदेशी लोगों ने जैसा किया सो किया ही, भारत के लोग भी उसी परंपरा में चलते रहे। मैं अगला प्रश्न लेता हूं। अनित कुमार श्रीवास्तव हमारे विद्यार्थी हैं। भारतीय ज्ञान को पाठ्यक्रम में शामिल किया जाना उत्तम विचार है, पर हम सार्वभौमिकता के पीछे भाग रहे, प्रारंभ करने से पूर्व इससे कैसे बचें? सार्वभौमिकता के पीछे भाग रहे हैं, ठीक है। नहीं, हमारी सार्वभौमिकता या सभी देशों का भला हो, ये इस आस्था से इतर होके भारत की ज्ञान परंपरा के विषय में हम चिंतन ही नहीं कर सकते। हमारा चिंतन सिर्फ मानव जाति के कल्याण तक सीमित नहीं है। सर्वभूत हिते रता, सारे प्राणियों का कल्याण इस तक है। और यदि हम सार्वभौमिकता में आस्था नहीं रखते तो हमारे वेद के मंत्र ये नहीं कहते आनुभद्रा करतो यंतु विश्वतः, कि सारे जगहों से श्रेष्ठ विचार हमारे पास आए। हमने इनकार कहां किया है किसी का?
हमने किसी पंथ पे टिप्पणी नहीं की कि वो पंथ की उपासना पद्धति गलत है, पंथ पे टिप्पणी नहीं की। लेकिन पंथ ने जब समाज रचना में हस्तक्षेप किया, जब पंथ ने विनाशक रूप अख्तियार कर लिया, लोगों की हत्याएं करना प्रारंभ कर दिया, तो टिप्पणी वाजिब है। हमने उपासना पद्धति पे टिप्पणी नहीं की, हमने सामाजिक हस्तक्षेप पे टिप्पणी की। तो बिल्कुल सार्वभौमिकता और भारतीय ज्ञान परंपरा ये दो चीजें नहीं है। सार्वभौमिकता के बिना, सर्वजन हिताय के बिना भारत की ज्ञान परंपरा की बात ही नहीं हो सकती है। लेकिन स्वरक्षा के साथ हम मिट के, हम अपने अस्तित्व को मिटा के, वो गांधी जी से बहुत बढ़िया एक प्रश्न एक अंग्रेज पत्रकार ने किया, कहा कि महात्मा आप कहते हैं कि सभी धर्म समान है, तो आप ईसाई क्यों नहीं बन जा रहे हैं, बन जाइए। उन्होंने कहा नहीं नहीं, बिल्कुल ठीक बात है, मैं मानता हूं सभी धर्म समान है, सभी धर्म वही एक परमेश्वर की उपासना की बात करते हैं, उसी तक पहुंचने की बात करते हैं। सभी धर्म हमारे मां समान हैं, लेकिन हम मौसी के लिए मां का परित्याग कर दें। तो बड़ा सुंदर व्याख्यान उन्होंने दिया। तो अपनी संस्कृति, अपनी माता को छोड़ के हम अन्य संस्कृतियों का भी भला नहीं कर सकते, क्योंकि विश्व में कोई फिर नाम लेवा नहीं रहेगा जो सबके कल्याण की बात करे। आज चीन ने जो परिस्थिति खड़ी की है, उन परिस्थितियों के विरोध में बोलने का और अपने हित के साथ दूसरे के हित, दूसरे देशों के हित को सोच के हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन भेजने का जो जज्बा, जो हिम्मत, जो समझ भारत की परंपरा में है, वो नहीं रहेगी। महिपाल सिंह का प्रश्न है, वामपंथियों का ये मानना है कि जो कुछ श्रेष्ठ है वह पश्चिम में ही है, और अगर अंग्रेज आधुनिकता न लाते तो भारत असभ्य बना रहता। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा प्रश्न है। और मैं महिपाल तुमसे कहूँगा कि 5 तारीख को, 5 मई को एक हमने व्याख्यान रखा है गूगल मीट पे, जरूर सुनना। व्याख्यान है पश्चिमीकरण के बिना आधुनिकीकरण। प्रोफेसर पवन कुमार शर्मा जी हमारे अग्रज हैं, हमारे बड़े भाई हैं और भारतीय परंपरा के निष्णात विद्वान हैं, उनका लेक्चर है, सुनना, इस प्रश्न का विशद उत्तर तुम्हें मिलेगा। संक्षेप में मैं कहना चाहूंगा कि जो पश्चिम की चीजें हैं वही आधुनिक हैं, यह भ्रम है।
और यदि हम कोट टाई पैंट में रह के और कहें कि पृथ्वी चपटी है, इसलिए चूंकि ओल्ड टेस्टामेंट कहता है, और हम अपने आप को आधुनिक कहें, तो ये कहीं से स्वीकार्य नहीं है। पश्चिमीकरण आधुनिकीकरण नहीं है। अंग्रेज जो कुछ कह दें वो आधुनिक है, ऐसा नहीं है। आधुनिक वो है, आधुनिक ये आरोप पश्चिम के विद्वान लगाते हैं कि भारत की परंपरा पोंगापंथी की परंपरा है। तो भारत की परंपरा के लिए एक जो शब्द यहां की परंपरा ने कहा उसे सनातन कहा। सनातन का अर्थ है नित नूतन चिर पुरातन, जिसकी आस्था, जिसकी जड़ें पुरातन हो और जिसका प्रवाह नया हो। यह नदी के समान है जिसका स्रोत तो एक है, गंगा गोमुख से निकल रही है, लेकिन जल प्रतिपल बदल रहा है। तो जल है वो प्रतिपल बदलता है। ऐसे ही समाज की आवश्यकताओं के अनुरूप हम अपनी सांस्कृतिक विशिष्टताओं में परिवर्तन लाते हैं, लेकिन मूल अधिष्ठान आधार एक रहता है। वह मूल है सभी का कल्याण, वह मूल है अहम ब्रह्मास्मि तत्त्वमसि सर्व खलु इदं ब्रह्म। मैं भी ब्रह्म हूं, तू भी ब्रह्म है, और ये पूरा संसार, पूरा जगत ही ब्रह्म है। और जब हम ये कहते हैं तो हम ये नहीं कहते हैं कि नहीं सिर्फ सनातन पंथी ब्रह्म है, सिर्फ हिंदू ब्रह्म है, बाकी ब्रह्म नहीं है। सब ब्रह्म है, कण कण ब्रह्म है, पेड़ पौधे पशु पक्षी सब ब्रह्म है। यह मान्यता होती है। अगला प्रश्न मैं लेता हूं, मुझे थोड़ा संकेत करते रहिएगा भाई सोमू जी, ज्यादा समय मैंने ले लिया ऐसा मुझे लगता है। 4:36 हो रहा है। Difference between global and universal. अच्छा, यूनिवर्सल मैं एक बात कहूं, हमने प्रारंभ में एक मंत्र मैंने पढ़ा था, ओम द्यौ शांतिरंतरिक्षगुं शांति पृथ्वी शांति राप शांति। इस मंत्र में सबके शांति की कल्पना है। जब हम सिर्फ इस धरती पर रहने वाले लोगों की बात करते हैं, इस ग्लोब पे रहने वाले लोगों की बात करते हैं, तो हम ग्लोबल हैं। और जब हम इस अंतरिक्ष, इस अनंत आकाश में स्थित कोटि कोटि ब्रह्मांड, और आप सोचिए कि यह एक सौर मंडल है, इस सौर मंडल जैसे अरबों अरब सौर मंडल मिलके एक आकाश गंगा का निर्माण करती है, आकाश गंगा की एक भुजा का निर्माण करती है, आकाश गंगाओं की कई भुजाएं मिलके एक आकाश गंगा का निर्माण करती है, और ऐसी अरबों अरब आकाश गंगाएं मिलके ब्रह्मांड के एक पैटर्न का निर्माण करती है, और ऐसे अरबों अरब ब्रह्मांड अस्तित्व में हैं, जिसको स्टीफन हॉकिंस जैसा फिजिसिस्ट भी कह रहा है कि यूनिवर्स नहीं है, मल्टीवर्स है, एक से अधिक ब्रह्मांड है। तो यूनिवर्सल क्या है? यूनिवर्सल यानी ब्रह्मांड के हित की कल्पना, ये यूनिवर्सल है। ग्लोबल सिर्फ इस पृथ्वी के हित की कल्पना। तो भारत की जो चिंतन परंपरा है, भारत की जो ज्ञान परंपरा है, वो सिर्फ ग्लोबल नहीं है, वो यूनिवर्सल है। वो व्यष्टि से प्रारंभ होती है, व्यष्टि का हित, व्यष्टि के हित के बाद समष्टि का हित, समष्टि के बाद सृष्टि का हित, और सृष्टि के बाद परमेष्टि का हित। ये एक चेन है, सबके हित की कामना, जिसको पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी अपनी रचनाओं में, अपने लेखन में उन्होंने वो कहते हैं। तो सबके हित की कामना ये भारत की ज्ञान परंपरा का मूल उत्स है। भारत की ज्ञान परंपरा ग्लोबल की बजाय यूनिवर्सल है। अच्छा, सोमू जी का है कि कुछ देर और हम बातचीत कर सकते हैं, ऐसा उनका आग्रह है। ठीक है। भारतीय परंपरा, एक प्रश्न है आकाश गोरखपुर, भारतीय परंपरा को नष्ट करने का आरोप ब्राह्मण समाज पर भी समय समय लगाया जाता है, ऐसा क्यों? आकाश जी, इस प्रश्न को थोड़ा व्यापक उत्तर देना पड़ेगा और समय कम, मैं संक्षेप में सिर्फ आपको बताता हूँ। यह किसी एक समाज पे आरोप लगाया गया ऐसा भी नहीं है। यह समाज में रहने वाले लोगों के बीच परस्पर विद्वेष फैलाना, इस उद्देश्य से किया गया कर्म था। प्रारंभ में इसको जो नौ परंपराएं, सनातनेतर जो परंपराएं थी, जिसको हम नास्तिक परंपराएं कहते हैं, जिनकी आस्था वेदों में नहीं थी, वैसी परंपराओं ने भी इसके प्रयास किए, जिससे कि समाज के वर्गों के बीच में विद्वेष फैले। और विद्वेष फैलने का उनका लक्ष्य था कि अधिक से अधिक लोग उस नई परंपरा के अनुसरणकर्ता बने।
दूसरा, जो बाद में प्रशासनिक इतिहासकारों ने, विदेशी इतिहासकारों ने जो कुछ रचा, उसका उद्देश्य था कि इस सनातन परंपरा का जो इतने हजार हजार सालों से विद्यमान है और बनी हुई है, विनष्ट नहीं हो रही है, अपने आप को सजो के रखी है, इसका मूल आधार क्या है। कई मूल आधार उनके सामने आया। उनके सामने आया विवाह एक संस्था के रूप में, परिवार एक संस्था के रूप में, समाज एक संस्था के रूप में। ये जो समुदाय, समाज, विवाह, परिवार, ये कैसे खंडित हो, तो कई प्रकार के दर्शन आए। यूटिलिटेरियनिज्म, जेम्स मिल उसकी चर्चा करता है, बाद में जॉन स्टुअर्ट मिल भी इसकी बात करता है। और ये यूटिलिटेरियनिज्म ने इंडिविजुअल, व्यक्ति केंद्रित, इंडिविजुअलिस्टिक जो चिंतन है उसको बल दिया। व्यक्ति का अपने परिवार के प्रति कैसे विद्वेष प्रारंभ हो, व्यक्ति की आइडेंटिटी और परिवार की आइडेंटिटी में क्लैश कैसे हो, ये कार्य शुरू हुआ। उसके बाद समाज के विभिन्न वर्गों के बीच में कैसे क्लैश शुरू हो, एक को श्रेष्ठ एक को नीच बता के, जबकि ऐसी कोई जो व्यवस्था थी उस प्रकार की व्यवस्था का गलत चित्रण किया गया। वो हीन और श्रेष्ठता का प्रश्न नहीं था, वो कार्य विभाजन का प्रश्न था। आज भी हम कार्य विभाजन करते हैं और वो जन्मेण नहीं था, वो कर्म के पद्धति पे आधारित था, वो आरोपित नहीं था, वो स्वैच्छिक था, चयन करने के लिए था। और ऐसा नहीं होता तो ऋग्वेद की ऋचा यह नहीं कहती कि एक ही परिवार में चारों प्रकार के वर्ण के लोग हैं। तो इस जो व्यवस्था थी, इस व्यवस्था के खिलाफ एक जातीय चेतना, एक वर्ण चेतना और वर्ण संघर्ष और जातीय संघर्ष की रचना, इसकी पृष्ठभूमि की रचना इतिहासकारों ने और जिनको अनुज पतंजलि ने कहा कि बौद्धिक वर्ग, तो उन स्वेच्छाचारी बौद्धिक वर्गों ने किया, जिसका दुष्परिणाम हम झेल रहे हैं। अगला प्रश्न मैं लेता हूं। ऐसा कोई आशीष कुमार, ऐसा कोई प्रामाणिक ग्रंथ नहीं है जिसको सभी लोग स्वीकार करें, और हमारे इतिहासकारों द्वारा ऐसा कुछ नहीं लिखा गया जो सही हो और सभी के द्वारा मान्य। महोदय, तो नए पाठ्यक्रम का निर्माण हम कैसे कर सकते हैं? सभी कहीं से कॉपी तो कॉपी तो हुई ही है, जो भी मिलता है वो किसी दूसरी पुस्तक को पढ़ने के बाद अप्रामाणिक हो जाता है। इसलिए हमारे इतिहास को पुनः लिखना मुश्किल है। अगर प्राचीन काल से हो, कई इतिहासकारों ने एक ही बात को सही लिखा हो तो आज पूरा विश्व हमारा इतिहास पढ़ता। आशीष जी, बहुत अच्छा विषय आपने रखा। जानते हैं आज हम अपने किस इतिहास को मानते हैं? हमारी जो टेक्स्ट बुक है किस इतिहास को स्वीकृति प्रदान की है? ये उन लोगों द्वारा लिखा इतिहास है जिनको हम जानते हैं कि उन्होंने योजनाबद्ध तरीके से इस देश को कलंकित करने के लिए, इस देश को समाज को तोड़ने के लिए और यहाँ अंग्रेजी शासन को पुष्ट करने के लिए इतिहास लिखा। हम जानते हैं। हम ये भी जानते हैं कि उनके पास कोई प्रमाण नहीं था, कोई आधार नहीं था। जब ये कहा जा सकता है कि मिस्र लोग जो यहाँ ब्राह्मण में एक उपजाति है, वो इजिप्ट से आए, अब इसका कोई प्रमाण है? जो मन में आया सो लिख दिया इतिहास। विंसेंट आर्थर स्मिथ जैसा इतिहासकार लिख रहा है कि सिकंदर हिमालय से लेके और समुद्र पर्यंत उसके सैनिकों ने रौंद डाला भारत को। ये इतिहास है प्रमाण, मान लेंगे हम। आपने महान बाढ़ की परिकल्पना का जो काल क्रम है वो खंडित ना हो जाए, इसके लिए आपने इतिहास रच दिया कि जो वेद थे, ऋग्वेद जो सबसे प्राचीन, उन्होंने कहा वो 1500 ईसा पूर्व के पहले के नहीं हो सकते हैं, आपने कह दिया। और कपोल कल्पना के आधार पर कह दिया, कोई प्रमाण नहीं था आपके पास। उन्होंने कौन से प्रमाण दे दिए हमें जिनके इतिहास को आज हम स्वीकार कर रहे हैं? जब उन्होंने प्रमाण नहीं दिए, उनके निहित उद्देश्य को, निहित स्वार्थ को हम जानते हैं कि उन्होंने जानबूझकर इस समाज को तोड़ने के उद्देश्य से इतिहास का लेखन का कार्य किया। या सत्य के प्रकटीकरण के बाद भी यदि हम ये कहते रहें कि वेद जो है 1500 ईसा पूर्व है, हम ये कहते रहें कि मिस्र लोग इजिप्ट के हैं, हम ये कहते रहें कि सिकंदर ने पूरे भारत को रौंद दिया था, तो हमारी मूर्खता नहीं है तो और क्या है? और यदि हमारे पास सत्य इतिहास नहीं है तो लिखेगा कौन? हम ही तो लिखेंगे ना। जब हमारे पास कोई साधन नहीं थे, जब इतिहासकारों के पास कोई साधन नहीं थे, थोड़े बहुत चीजों को उन्होंने पढ़ा और पूरे भारत का इतिहास गढ़ दिया और उस इतिहास ने पूरे भारत का भविष्य गढ़ दिया। तो आज तो हमारे पास बहुत सारे वैज्ञानिक और तकनीकी साधन हैं, हम क्यों नहीं तलाश करते हैं? जितने पुरातात्विक साक्ष्य मिलते हैं हम क्यों नहीं उसकी पड़ताल करते हैं? जितने हमारे शास्त्रीय प्रमाण मिलते हैं और विश्व की व्यवस्था में एक मिनट, विश्व की व्यवस्था में जो अन्य ग्रंथ हैं उनके साथ टैली करके हम क्यों नहीं अपने इतिहास का पुनर्लेखन करते हैं? यदि हम ऐसा नहीं करते हैं तो हम हमारी पूरी शिक्षा की पद्धति इस देश का भला नहीं चाहती है। यह पूरे देश की शिक्षा पद्धति आत्मग्लानि, आत्म आलोचना, आत्मनिंदा और आत्मघृणा इसको प्रमोट कर रही है। हमारे पास अवसर यदि है तो हमें श्रेष्ठ इतिहास, साक्ष्यों के आधार पर लिखा हुआ इतिहास हमें जन जन तक पहुंचाना होगा। और यदि हम नहीं करेंगे तो ये जो स्वदरिद्रता का बोध आज हम झेल रहे हैं अकादमिक जगत में भी, यह हमें लंबे समय तक झेलना पड़ेगा। घनश्याम गुप्ता, भारतीय ज्ञान परंपरा प्राचीन संस्कृत ग्रंथों तक ही सीमित है क्या? पिछले 500 वर्षों तक क्या हुआ उस पर प्रकाश डालें सर। पिछले 500 वर्षों में बहुत कुछ हुआ और बहुत सारे पक्षों पे मैंने प्रकाश डाला घनश्याम जी, और समय भी अब खत्म होने वाला है। आपका प्रश्न इतना संक्षिप्त नहीं है कि 500 वर्षों को हम कुछ मिनटों में समेटें। अगले लेक्चर में जरूर हम आपके इस प्रश्न को उठाएंगे। बहुत कुछ हुआ 500 वर्षों में और बहुत कुछ बताया भी गया। एक सामान्य एक उदाहरण मैं दे देता हूं। आप मॉनिटोरियल सिस्टम का नाम आपने सुना होगा, थॉमस मुनरो, आपने इनका भी नाम सुना होगा। थॉमस मुनरो ने मद्रास का सर्वेक्षण कराया था। मद्रास 18वीं 19वीं सदी के प्रारंभ में मद्रास का सर्वेक्षण हुआ। मद्रास का, बंगाल का, मुंबई का और पंजाब का, अलग अलग लोगों ने अलग अलग जगह पे काम किया। तो उन्होंने वहाँ का जो कुछ रिपोर्ट प्रस्तुत किया, उस रिपोर्ट के आधार पर ब्रिटेन जहाँ जन शिक्षा नहीं थी, उन्होंने एक चीज सीखा यहाँ से, कक्षा नायकीय पद्धति। कक्षा नायकीय पद्धति यानी उच्च स्तर के कक्षा के विद्यार्थी निम्न स्तर के कक्षा के विद्यार्थियों को पढ़ाएंगे और ऐसी में पूरी प्रणाली चलती रहेगी। अतिरिक्त शिक्षक की यदि कमी है तो ये कार्य, ये व्यवस्था, ये परंपरा में थी। और इस कक्षा नायकीय पद्धति को चोरी करके मॉनिटेरियल सिस्टम के नाम से हमारे सामने रखा गया। और ब्रिटेन में पहली बार जब ब्रिटेन यह जाना कि कक्षा नायकीय पद्धति एक आधार बन सकता है शिक्षा को जन जन तक पहुंचाने के लिए, तो उन्होंने जन शिक्षा का प्रारंभ किया। और ये लिखित इतिहास है।
तो ये तो हाल का इतिहास है। आप धर्मपाल जी को पढ़ें, ब्यूटीफुल ट्री। ब्यूटीफुल ट्री में धर्मपाल जी ने जो ब्रिटेन में अभिलेखागार है वहां बैठ के जितने अभिलेख थे, गजट नोटिफिकेशन, गजेटियर्स थे, गजेटियर्स से उतारा है और एज it is है वो, उसको आप काउंटर चेक भी कर सकते हैं वहां के लाइब्रेरी में जाके। अंग्रेजों ने वर्णन लिखा है कि कैसे भारत से क्या क्या चीजें अंग्रेजों ने सीखा, कैसे वहां प्लास्टिक सर्जरी सीखा, इसका वर्णन आधुनिक काल में है, प्राचीन काल जाने की जरूरत नहीं है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि धर्मपाल जी को पढ़ें अ ब्यूटीफुल ट्री, बहुत सारे प्रश्नों का उत्तर मिलेगा। प्रोफेसर रजनी रंजन सिंह भैया हैं लाइन पे, पूछ रहे हैं Indian knowledge tradition के डिग्रेडेशन ने किस तरीके से हमें प्रभावित किया है। भैया अभी बहुत सारी चीज़ें हमने चर्चा की और इस भारतीय ज्ञान परंपरा का जो अवमूल्यन हुआ उसने समाज में दूसरों की चिंता करने वाले लोगों की बजाय अपनी चिंता करने वाले लोगों को पैदा करना प्रारंभ किया। ये सबसे बड़ी जो स्थिति, जो चैलेंजेस हम झेल रहे हैं वो है। यद्यपि ये अभी आंशिक है, ये पूर्ण समाज इससे प्रभावित नहीं है, लेकिन यदि यही स्थिति बनी रही, हमारी चेतना जागृत नहीं हुई, तो यह समाज का स्वभाव हो जाएगा। कुछ व्यक्तियों के स्वभाव जो आज परेशानी खड़ा कर रहे हैं, वो जब समाज का स्वभाव हो जाएगा तो समाज को बिखरने में समय नहीं लगेगा। एक विशद प्रश्न है और हम चर्चा करेंगे। मुझे लगता है कि समय की भी अपनी सीमा है। सुनील कुमार जी पूछ रहे हैं, वेद और पुराण की बातों को सही मानने का आधार क्या है? बहुत अच्छा प्रश्न है सुनील जी, और उत्तर भी इतना संक्षेप नहीं है। ऑलरेडी 1.5 घंटे से ज़्यादा का समय बीत चुका है। बहुत सारे आधार हैं, आधार नहीं है तो आप चैलेंज कीजिए। और भारतीय परंपरा में, भारतीय परंपरा कोपरनिकस और गैलीलियो की तरह किसी का अंत नहीं करती। लंबे समय तक ये माना गया कि सूर्य की परिक्रमा, सूर्य पृथ्वी की परिक्रमा लगाता है, क्योंकि ओल्ड टेस्टामेंट ने लिखा था। गैलीलियो और कोपरनिकस को लगा कि नहीं नहीं ये बात तो ठीक नहीं है, तो उन्होंने सिद्ध किया कि नहीं, पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा लगाती है। और इसका परिणाम क्या हुआ? एक को पत्थरों से मारा गया, एक को दंडित किया गया, बाद में दोनों की मृत्यु हो गई।
भारत की परंपरा नहीं प्रश्न पूछने वालों पे इस तरह का व्यवहार नहीं करती है। प्रश्न पूछिए, पूरा उपनिषद प्रश्नों की परंपरा का है। और आप कह रहे हैं प्रमाण क्या है, मैं प्रमाण देता हूं, एक आध प्रमाण, बहुत सारे प्रमाण होंगे। पृथ्वी गोल है, यह वेदों ने कहा। ओल्ड टेस्टामेंट ने कहा पृथ्वी चपटी है। सूर्य पृथ्वी की परिक्रमा करता है, वेदों ने कहा। ओल्ड टेस्टामेंट ने कहा कि पृथ्वी की परिक्रमा सूर्य करता है। एक बहुत ही आश्चर्यजनक उदाहरण आपको देता हूं। दो तारे हैं, अरुंधति वशिष्ठ। आधुनिक विज्ञान ने अब पता किया कि अरुंधति वशिष्ठ एक विशेष प्रकार ये तारे हैं जो एक दूसरे की परिक्रमा करते हैं। और वैदिक ज्ञान हमें बता रहा है कि अरुंधति वशिष्ठ नामक दो तारे हैं और ये परिक्रमा करते हैं एक दूसरे की। ये तो खगोल विद्या की हम बात कर रहे हैं। ऐसे कोई भी ऐसा कृषि का क्षेत्र, वनस्पति विज्ञान का क्षेत्र, भेषज क्षेत्र, औषधि का क्षेत्र, पशुपालन का क्षेत्र, कोई भी ऐसा क्षेत्र नहीं है जिसमें स्थापित ज्ञान की परंपरा भारत के वैदिक ग्रंथ और वैदिक ग्रंथों के आधार पर लिखे गए अन्य ग्रंथों में नहीं है। तो अलग से हम परिचर्चा करेंगे, वेदों में विज्ञान विषय पे एक अलग परिचर्चा हो सकती है, तो आधार होगा। राजेश कुमार चतुर्वेदी जी का प्रश्न है कि आयुर्वेद में शल्य चिकित्सा पर प्रतिबंध जो अंग्रेजों द्वारा लगाया गया आज भी लागू है। बिल्कुल सही कहा आपने, जानबूझ के, क्योंकि ये जब बख्तियार खिलजी ने आक्रमण किया था, एक ऐसा वृतांत है, नालंदा विद्यापीठ पे और जलाया, उसकी तबीयत खराब हो गई थी, तो सारे इलाज उसके हो गए, वो ठीक नहीं हो रहा था, तो स्थानीय एक वैद्य से संपर्क किया गया। तो बख्तियार खिलजी के मन में ऐसा आया, उसने कहा कि बिना औषधि खिलाए मुझे ठीक करो, और नहीं करोगे तो तुम्हारा गर्दन काट देंगे। तो उसने क्या किया कि एक कुछ पृष्ठों का दस्तावेज था, उस पर दवा लेप दिया और कहा कि इसको पढ़ जाइए, पढ़ जाएंगे तो आप ठीक हो जाएंगे। पढ़ने के क्रम में वो उंगली से छू के जीभ छूता था और इस चक्कर में जो औषधि जितनी जानी चाहिए थी उसके शरीर में उतनी औषधि गई और वो स्वस्थ हो गया। ये भारत के आयुर्वेद की शक्ति थी।
भारत की आयुर्वेद की वो शक्ति थी जिसमें कटे हुए नाक को जोड़ने का वृतांत अंग्रेज स्वयं लिखते हैं, उनके समय अवधि की बात है, जिसका जिक्र वो गजेटियर में कर रहे हैं और उस गजेटियर को धर्मपाल जी ने अपनी पुस्तक में दर्ज किया है। आप उसको प्रमाण के रूप में देख सकते हैं, जिससे पश्चिम ने पहली बार प्लास्टिक सर्जरी सीखा। और इन सारी परंपराओं पे अंग्रेजों ने, क्योंकि अंग्रेजों को लग गया कि हमें अपनी यदि परंपरा स्थापित करनी होगी, अपनी व्यवस्था चिकित्सा की स्थापित करनी होगी जिसके आधार पर हम अधिक से अधिक अर्थार्जन करें, तो पुरानी परंपरा को निषिद्ध करना पड़ेगा। और उन्होंने निषिद्ध किया, उन्होंने शल्य चिकित्सा को निषिद्ध किया, कहा कि नहीं ये तो ये बेकार की व्यवस्था है, ठीक ही नहीं होगा। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि शल्य चिकित्सा इतनी विकसित थी कि कितने प्रकार के उपकरणों का जिक्र है। आप सुश्रुत संहिता पढ़ें, सुश्रुत संहिता में जितने उपकरणों का जिक्र है उनको देख के लगेगा आपको कि स्थापित शल्य चिकित्सा उस समय थी। और आज भी कुछ जगहों पे, काशी हिंदू विश्वविद्यालय जहाँ से मैंने पढ़ाई की है, वहाँ अभी ये प्रयोग में है, कुछ जगहों में आंशिक रूप में प्रयोग में है, लेकिन सरकार को इसमें प्रयास करना चाहिए और शल्य चिकित्सा भी आयुर्वेद के हिसाब से प्रारंभ हो, ऐसा प्रयास करना चाहिए। मुझे लगता है कि समय बहुत ज़्यादा हो गया। और सोमू जी क्या करना है बताइए, क्योंकि 5 बजने को है, कंटिन्यू करना है, क्या करना है? सोमू जी रिप्लाई कीजिए। स्वाति राजपूत कह रही हैं अच्छा लगता है सर, मेरे मन में उठे प्रश्न का उत्तर देने की आप कोशिश करते। अच्छा, स्वाति राजपूत जी का प्रश्न पता नहीं कहाँ गया, फिर से आप प्रश्न भेज दीजिए स्वाति जी, हम देखेंगे। स्वाति जी फिर से प्रश्न भेजिए। अच्छा, मोहम्मद नाजिम अब्बासी, आपका प्रश्न है, हम अपनी भारतीय संस्कृति को छोड़कर पश्चिमी सभ्यता को क्यों बेहतर मानते हैं, जैसे पहनना, रहन सहन, खाना, भाषा। बिल्कुल बहुत सही कहा आपने नाजिम भाई। हमें अब हमने एक ऐसा कवर ओढ़ लिया है, वो कवर क्या है? स्वघृणा का, कि हमारा सब कुछ खराब है, क्योंकि हमें बताया गया कि आपके पास कृषि की कोई व्यवस्था नहीं थी, कृषि हमने आपको बेहतर कृषि सिखाई, आपने तो परंपरागत कृषि की, आप पशुपालन ठीक ढंग से नहीं जानते थे, आपके पास चिकित्सा पद्धति नहीं है, ये बताया गया, जबकि सब कुछ विद्यमान था और बहुत ही विकसित रूप में विद्यमान था। और ये जो स्वजाति घृणा है, स्वघृणा है, वो इतना हो गया कि शासक जैसा पहनता है, शासक जैसा बोलता है, शासक जिसको सही मानता है, उसको भारत के समाज ने सही मानना शुरू कर दिया। इसलिए शासक का पहनावा भी हमने अपना लिया, शासक का खान पान भी अपना लिया, शासक की भाषा भी हमने अपना ली। और आज भी दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है कि भारत का जो अकादमिक क्षेत्र है, अकादमिक वातावरण है, उसकी भाषा अंग्रेजी है, हिंदी नहीं है। ये सत्य है। और पता नहीं कब भारत को अपनी भाषा में सोचने का मौका मिलेगा और काम करने का मौका मिलेगा। भारत की प्रगति में यह भी बहुत बड़ी बाधा है। अंग्रेजी एक भाषा के रूप में सीखी जा सकती है, लेकिन अंग्रेजी एक संस्कृति के रूप में यदि हम सीख रहे हों, अंग्रेजी यदि हमारी बाध्यता हो, अंग्रेजी के बिना हमारे अकादमिक विकास अवरुद्ध हो जाए, तो निश्चय ही ये सोचने का प्रश्न है। तो नाजिम भाई, आपने जायज प्रश्न किया, हमें विचार करना चाहिए। अच्छा, स्वाति राजपूत जी ने मनुस्मृति कितनी प्रासंगिक है, ठीक है, एक प्रश्न हो गया आपका। दूसरा है, और रामचरितमानस में औरत के 8 अवगुणों की व्यक्ति कितनी उपयोगी है? ठीक है, प्रश्न आ गया आपका। और सोमू जी का निर्देश आ रहा है कि 90 मिनट हो चुका है, व्याख्यान समाप्त कीजिए, समय हो गया। बस मैं एक मिनट एक स्वाति राजपूत जी के मनुस्मृति वाले प्रश्न पे बताऊं। मनुस्मृति के में जो आपत्तिजनक लाइनें हैं वो मुश्किल से आप उंगलियों पे गिनी हुई लाइनें हैं, और उसकी भाषा शैली और सारी व्यवस्थाओं को देखकर लगता है कि वो आक्षेपित हैं। उन्हें एक खास उद्देश्य से अंदर डाला गया ताकि एक पूरी परंपरा कलंकित हो। और इस विषय पे मैं जब आगे मौका मिलेगा, चूँकि ये बहुत बड़ी बहस है और मैं इतने संक्षेप में इस विषय को रखना नहीं चाह रहा हूँ, तो मैं आज का व्याख्यान इस बात के साथ समाप्त करूंगा कि आगे जब भी मौका मिलेगा और जो प्रश्न अनुत्तरित रहे, यद्यपि सारे प्रश्नों का उत्तर देने का सामर्थ्य भी मुझे मेरे अंदर नहीं है, मैं कोशिश करूंगा कि जितनी मेरी समझ है, जितनी मेरी दृष्टि है, वहाँ तक की सृष्टि की चर्चा मैं आपके बीच करूं, ये मैं कोशिश करूंगा। तो निर्देश प्राप्त हो चुका है और मुझे लगता है कि व्याख्यान समाप्त करना चाहिए। आप सभी ने प्रतिभागिता के इस व्याख्यान के दौरान और आपके निर्देशों के बिना यह व्याख्यान अधूरा था, तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, कोटिशः धन्यवाद। पुनः मिलेंगे, नमस्कार।